नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Learn Math Easily में। आज के वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम डिस्कस करने जा रहे हैं अपने PID टॉपिक की, जहां पर हम ये कह रहे हैं in PID an element is prime if and only if it is irreducible. जो थ्योरम की स्टेटमेंट है उसी को मैं एज अ हेडिंग यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, जहाँ पर मैं ये कह रही हूँ कि एक एलिमेंट जो है वो अगर प्राइम है तो वो irreducible होगा। तो थ्योरम की स्टेटमेंट जो है उसको मैं वापस से रीड कर देती हूँ। ये एक if and only if condition है। In PID an element is prime if and only if it is irreducible. तो हमें यहाँ पर if and only if दोनों कंडीशन को प्रूव करना है। सबसे पहले हम ये मान के चलेंगे कि ये जो एलिमेंट है, कोई पर्टिकुलर एलिमेंट जो है वो प्राइम एलिमेंट है तो वो irreducible एलिमेंट हो जाएगा। और नेक्स्ट हम सफिशिएंट कंडीशन में ये प्रूव करेंगे कि अगर हमारे पास में एलिमेंट irreducible है तो वो प्राइम एलिमेंट हो जाएगा। जो प्रूफ स्टार्ट करते हैं इसका, let R be a PID। हमारे पास में आर जो है वो एक PID है, यानी कि principal ideal domain है। Principal ideal domain से हमारा क्या मतलब हुआ, आर एक इंटीग्रल डोमेन विद यूनिटी है, जहाँ पर इसका हर एक आइडियल जो है वो प्रिंसिपल आइडियल है। अब यहाँ पर ये जो जो कंडीशंस हमको PID के अंदर दे रखी होती हैं उन सभी का इस्तेमाल हम करेंगे। यहाँ पर इंटीग्रल डोमेन वाली कंडीशन का भी हम इस्तेमाल करेंगे, यूनिटी वाली का भी इस्तेमाल करेंगे, और थ्योरम के दौरान हम देखेंगे कि इसमें नेसेसरी पार्ट के अंदर इंटीग्रल डोमेन का इस्तेमाल हो रहा है, principal ideal domain यानी कि हर एक जो आइडियल है वो प्रिंसिपल है, उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा है। उसका इस्तेमाल नेक्स्ट कंडीशन को प्रूव करने के लिए होगा, जहां पर हम ये मान के चलेंगे कि एलिमेंट जो है वो irreducible तो है और उसे हमें प्रूव करना होगा कि वो प्राइम है, यानी कि नेसेसरी पार्ट में प्रिंसिपल आइडियल वाला जो कॉन्सेप्ट है वो इस्तेमाल नहीं होने वाला है, खाली इंटीग्रल डोमेन वाला जो कॉन्सेप्ट है वो यूज़ होगा। तो let A belongs to R be a prime element. हमारे पास में ए जो है वो एक प्राइम एलिमेंट है। अब हमें ये प्रूव करना होगा कि ए जो है वो एक irreducible एलिमेंट है। अब हमारे पास में देखिए, irreducible प्रूफ करने के लिए हमें तीन कंडीशंस की ज़रूरत होती है। वो तीनों कंडीशंस कौन कौन सी होती हैं कि ए नॉन ज़ीरो होना चाहिए, ए नॉन यूनिट होना चाहिए, और थर्ड कंडीशन होती है कि अगर हम इसको प्रोडक्ट ऑफ टू एलिमेंट्स लिखते हैं तो हमारे पास में दोनों में से एक एलिमेंट जो है वो यूनिट होना चाहिए। तो हमारे पास में देखिए, ये जो एलिमेंट लिया है हमने यहाँ पर ए, ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो है और ए जो है वो नॉन यूनिट भी है, क्योंकि हमारे पास में एक ए जो है वो प्राइम एलिमेंट है, तो हमारे पास में वो नॉन ज़ीरो भी होगा और वो नॉन यूनिट भी होगा। अब हमें इसको irreducible एलिमेंट प्रूव करना है, तो हम इसको प्रोडक्ट ऑफ टू एलिमेंट्स ले लेते हैं। Let A is equal to B C. अब यहाँ पर देखिए बी सी जो है वो बी सी को डिवाइड कर रहा है। ऑब्वियसली हर एक एलिमेंट जो है वो खुद को डिवाइड करेगा अगर हमारे पास में रिंग जो है उसके अंदर यूनिटी एग्जिस्ट कर, करे। हमने ये चीज़ कर रखी है, if R is a ring with unity तो हमारे पास में ए जो है वो हमेशा ए को डिवाइड करेगा। तो हमारे पास में बी सी जो है वो बी सी को डिवाइड कर रहा है, तो हमारे पास में जो न्यूमरेटर वाला बी सी है उसको हम ए कंसिडर कर लेते हैं। तो हमें क्या मिल गया, ए डिवाइड्स बी सी। अब यहाँ पर देखिए ए जो है वो एक प्राइम एलिमेंट है, ये हमने मान के चला है कि ए जो है वो प्राइम एलिमेंट है। इसका मतलब कि या तो ए बी को डिवाइड करेगा या फिर ये जो ए है वो सी को डिवाइड करेगा। तो अब अगर हमारे पास में ए बी को डिवाइड करेगा तो क्या होगा और अगर ए सी को डिवाइड करेगा तो क्या होगा, हम ये दोनों कंडीशंस लेके चलेंगे। तो हमारी फर्स्ट कंडीशन है इफ ए डिवाइड्स बी, अगर ए बी को डिवाइड करता है, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पर आर के अंदर एक element D belongs to R exist करेगा such that B is equal to A D. अब आपको ये चीज़ पता है A is equal to B C, इस बी की जगह आप ये वाला जो ए डी है ये सब्सटीट्यूट कर दीजिए, तो आपको क्या मिल गया, A is equal to A D C. अब ये वाला जो ए डी सी है उसको आप लेफ्ट हैंड साइड में जब लेके जाएंगे तो ये आपको क्या मिल गया, A minus A D C is equal to zero. A को आप बाहर लेकर आ जाइए तो ये आ गया A into one minus D C is equal to zero. अब यहाँ पर देखिए ये जो प्रोडक्ट आ रहा है A into one minus D C is equal to zero, sorry A into one minus D C, ये ज़ीरो के इक्वल आ रहा है। अब हमारे पास में आर जो है वो एक इंटीग्रल डोमेन है, तो इंटीग्रल डोमेन है इसका मतलब उसका ज़ीरो डिवाइज़र एग्जिस्ट नहीं करता है। इसका मतलब या तो a is equal to zero हो गया या फिर one minus D C is equal to zero हो गया। मगर हमें यहाँ पर दे क्या रखा है, a not equal to zero. ये हमारी पहली कंडीशन है, इसका मतलब one minus D C is equal to zero, इसका मतलब D C is equal to one.
अब डी सी जो है वो वन आ रहा है, इसका मतलब कि डी और सी जो हैं वो एक दूसरे के मल्टीप्लिकेटिव इनवर्सेस हैं। इससे हमें क्या मिल गया कि सी जो है वो यूनिट है। इस तरह से हमारे पास में सी जो है वो एक यूनिट आ जाता है। हमने क्या कंडीशन ली, इफ ए बी हमारे पास में इफ ए डिवाइड्स बी, हमने जब ये वाली कंडीशन ली इफ ए डिवाइड्स बी तो हमें मिल गया सी इज यूनिट। इसी तरह से जब हम ये लेंगे कि इफ ए डिवाइड्स सी तो हमें क्या मिल जाएगा, बी इज यूनिट। आपको ये वाले पार्ट को प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पर डायरेक्टली लिख सकते हैं similarly if A divide C then B is unit. तो आपको क्या पता चल गया कि अगर आप ए को एक्सप्रेस कर पा रहे हो product of two elements B C, इसका मतलब या तो बी यूनिट है या फिर सी यूनिट है। तो हमारे पास में ए क्या आ गया, irreducible एलिमेंट। शुरुआत हमने करी थी प्राइम एलिमेंट से कि हमारे पास में ए जो है अगर प्राइम एलिमेंट है तो क्या होगा, और हमारे पास में ए प्राइम एलिमेंट हो जाने के कारण ए irreducible एलिमेंट हो जाता है। आप यहाँ पर कोई भी एलिमेंट ले लीजिए प्राइम एलिमेंट, वो हर एक एलिमेंट जो है वो irreducible एलिमेंट हो जाएगा। अब हम डिस्कस करते हैं इसका कन्वर्स पार्ट। कन्वर्स में हम ये मान के चलते हैं कि सपोज ए जो है वो irreducible एलिमेंट है। Suppose A is an suppose A is an irreducible element. अब irreducible एलिमेंट है तो हमें इसकी डेफिनेशन से क्या पता चल गया कि ए नॉन ज़ीरो भी है और ए नॉन यूनिट भी है। तो हमारे पास में अब हमें ये प्रूफ करना है कि ए जो है वो एक प्राइम एलिमेंट है रिंग आर का। Let A divides B C in R. हम क्या मान के चलते हैं कि ए जो है वो प्रोडक्ट ऑफ टू एलिमेंट्स को डिवाइड करता है। Let A divides B C in R. अब हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे A R plus B R. अब आप सोच रहे होंगे ये क्या है, <coughs> सॉरी, यहाँ पर देखिए A R and B R जो है वो आइडियल्स हैं। हमें पता होता है, ये चीज़ हम जानते हैं कि रिंग को अगर हम उसके किसी भी एलिमेंट से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास में ये जो आता है प्रोडक्ट, ये हमेशा ही आइडियल होता है। तो इसलिए हमारे पास में ए आर और बी आर जो हैं वो आइडियल्स हैं। और हम ये जानते हैं कि सम ऑफ आइडियल्स जो हैं वो भी आइडियल होता है। देयरफॉर हमारे पास में A R plus B R जो है वो भी एक आइडियल हो गया।
और हमारे पास में आर जो है वो एक PID यानी principal ideal domain है, तो यहाँ पर हर एक जो आइडियल है वो प्रिंसिपल आइडियल होगा। तो हमारे पास में A R plus B R जो है वो भी एक प्रिंसिपल आइडियल होगा। तो हमारे पास में A R plus B R किसके इक्वल हो गया, डी आर के। अब ये डी आर के इक्वल कैसे हुआ? हमारे पास में ये जो PID वाला क्राइटेरिया है वो क्या कहता है कि हर एक प्रिंसिपल आइडियल को हम किस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं, इस तरह से, an element of R multiplied with R. तो हमारे पास में A R plus B R किसके इक्वल हो गया, डी आर के। अब आप देखिए ए आर जो है वो डी आर के अंदर कंटेन करेगा, A R contained in equal to D R and B R contained in equal to D R. अब क्योंकि हमारे पास में डी आर क्या है, A R plus B R, तो ए आर जो है वो A R plus B R के अंदर तो कंटेन करेगा ही, तो ए आर जो है वो कंटेन कर जाता है डी आर के अंदर। Similarly B R contained in equal to D R. अब हमारे पास में अगर ए आर डी आर के अंदर कंटेन कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, डी डिवाइड्स ए। और अगर बी आर डी आर के अंदर कंटेन कर रहा है, इसका मतलब क्या हुआ, डी डिवाइड्स बी। ये क्राइटेरिया हमने ऑलरेडी कर रखा है, हमने आप प्लेलिस्ट में जाकर इस वीडियो को चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए डी जो है वो ए को भी डिवाइड कर रहा है और डी जो है वो बी को भी डिवाइड कर रहा है। तो हम कंडीशंस लेके चलते हैं दोनों। नाउ डी डिवाइड्स ए, अगर डी जो है वो ए को डिवाइड करे तो हमारे पास में क्या आ गया, A is equal to D T where T belongs to R. But हमारे पास में ए जो है वो irreducible है, ए हमारे पास में irreducible है, इसका मतलब क्या हुआ कि हम ए को किस तरह से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं, A is equal to D T. A को हम एक्सप्रेस कर पा रहे हैं A is equal to D T में। अब ए irreducible है, इसका मतलब क्या हुआ कि या तो डी यूनिट है या फिर टी यूनिट है। ये हो गया हमारे पास में, लेकिन दोनों साथ में यूनिट्स नहीं होंगे। ये हमारे पास में irreducible की डेफिनेशन है, तो हम दोनों केसेस लेके चलेंगे। फर्स्ट हम लेंगे डी इज यूनिट, फिर हम लेंगे टी इज यूनिट. तो फर्स्ट हम लेते हैं इफ डी इज यूनिट. अब यहाँ पर देखिए डी आर जो है वो एक आइडियल है, तो हमारे पास में हर एक आइडियल के अंदर जो है, सॉरी, हमारे पास में देखिए डी आर जो है वो एक आइडियल है, तो हमारे पास में वन बिलोंग्स टू डी आर है। तो ये क्या आ गया, डी आर हमारे पास में किसके इक्वल है, A R plus B R के, तो one belongs to A R plus B R.
तो ये क्या आ गया, हम वन को किस तरह से लिख पाएंगे, one is equal to A U plus B V, जहाँ पर ये जो यू और वी है वो रिंग आर के एलिमेंट्स हैं। अब हमारे पास में देखिए ये वाली जो लाइन है one is equal to A U plus B V, इसको हम दोनों साइड को सी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, C is equal to A C U plus B C V. Sorry, अब यहाँ पर देखिए हमारे पास में राइट हैंड साइड को देखिए, राइट हैंड साइड हमारे पास में क्या है, A C U plus B C V. हम ये कहेंगे कि ए जो है वो इस A C U plus B C V को डिवाइड करता है। ये ब्रैकेट के अंदर इसका पूरा का पूरा सॉल्यूशन को एक्सप्लेन किया गया है। देखिए नाउ ए डिवाइड्स ए, अगर ए जो है वो ए को डिवाइड करता है, जो कि पॉसिबल है, हमारे पास में रिंग के अंदर यूनिटी है तो हर एक एलिमेंट जो है वो खुद को डिवाइड करेगा। तो ए डिवाइड्स ए, इसका मतलब क्या हुआ, ए डिवाइड्स ए सी यू। इसी तरह से ए जो है वो बी सी को डिवाइड करता है, वो हमने कंडीशन ले ही रखी है चेक करने के लिए प्राइम एलिमेंट की। तो अगर हमारे पास में ए बी सी को डिवाइड करता है तो ए हमारे पास में बी सी वी को डिवाइड करता है। अब ए देखिए ए सी यू को डिवाइड करता है, ए देखिए बी सी वी को डिवाइड करता है, तो दोनों के सम को भी डिवाइड करेगा। तो A divides A C U plus B C V, और A C U plus B C V किसके इक्वल है, सी के, इम्प्लाइज ए डिवाइड सी। तो हमने क्या देखा कि अगर हम डी को यूनिट ले रहे हैं तो हमारे पास में ए जो है वो सी को डिवाइड करते हुए आ जाता है। अब हम नेक्स्ट केस लेंगे कि अगर टी यूनिट है तो क्या होगा। इफ टी इज यूनिट, अगर हमारे पास में टी यूनिट है तो क्या है, A is equal to D T. अब अगर टी यूनिट है इसका मतलब उसका इन्वर्स एग्जिस्ट कर रहा है, उसको हम लेफ्ट हैंड साइड में जाएंगे तो ये क्या आ गया, A T inverse is equal to T D, D, A T inverse is equal to D. देखिए टी जो है वो आर का एलिमेंट है तो टी इनवर्स जो है वो भी आर का ही एलिमेंट होगा। अब यहाँ पर देखिए A T inverse is equal to D आ गया, इसका मतलब ए डिवाइड्स डी। ऑल्सो हमें ये भी पता है कि डी डिवाइड्स बी। अब A divides D, D divides B, तो हमें क्या मिल गया, ए डिवाइड्स बी। तो हमें क्या मिल गया दोनों कंडीशन की मदद से कि अगर हमारे पास में A product of two elements B C को डिवाइड करता है, इसका मतलब कि या तो ए बी को डिवाइड करेगा या फिर ये जो ए है वो सी को डिवाइड करेगा।
तो हमारे पास में इस तरह से ए जो है वो प्राइम एलिमेंट आ जाता है। शुरुआत करी हमने irreducible एलिमेंट से और हम पहुंच गए प्राइम एलिमेंट पर, यानी कि हमने PID की मदद से ये प्रूव कर दिया कि ए अगर हमारे पास में irreducible एलिमेंट है तो ए हमारे पास में प्राइम एलिमेंट हो जाएगा। हम यहाँ पर कोई भी irreducible एलिमेंट कंसिडर कर सकते हैं, वो हमें प्राइम एलिमेंट मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखिए कि प्राइम एलिमेंट से irreducible एलिमेंट प्रूफ करने के लिए आपने खाली इंटीग्रल डोमेन का इस्तेमाल करा है, PID principal ideal domain का इस्तेमाल नहीं करा है। आपने प्रिंसिपल आइडियल का यूज़ नहीं करा है कि हर एक जो आइडियल है वो प्रिंसिपल होगा। लेकिन जो सफिशिएंट पार्ट है जहाँ पर हमने irreducible एलिमेंट से प्राइम एलिमेंट प्रूफ करा है, वहाँ पर हमने PID का जो कॉन्सेप्ट है कि हर एक जो आइडियल है वो प्रिंसिपल आइडियल होगा, इसका इस्तेमाल किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी चीज़ को और डिटेल में समझेंगे कि अगर हमारे पास में रिंग खाली इंटीग्रल डोमेन हो और PID यानी principal ideal domain नहीं हो तो हमारे पास में किस तरह की कंडीशंस आएंगी, क्या ये क्राइटेरिया फुलफिल होगा या नहीं होगा, वो चीज़ हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस तरह से आज का ये जो वीडियो है वो यहीं पे कंप्लीट होता है। अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और फ्यूचर में इसी तरह से हायर मैथमेटिक्स के वीडियोस देखने के लिए Learn Math Easily चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this.